खबर इंदौर से। इंदौर के एम जी रोड थाना क्षेत्र में व्यापारी के घर से पैंतीस लाख रुपए के हीरे, सोने की ज्वेलरी और नकदी की चोरी हुई है। बताया जा रहा है कि तीन आरोपियों को राजस्थान से इस पूरे मामले में गिरफ्तार किया गया है। एम जी रोड पुलिस के मुताबिक व्यापारी के घर में वर्षों से काम करने वाले नौकर ने अपने साथियों के साथ मिलकर चोरी की इस घटना को अंजाम दिया, जिनके पास से चोरी के लाखों रुपए और आभूषण अब बरामद कर लिए गए हैं। दरअसल पिछले तीनों इंदौर के एम जी रोड थाना क्षेत्र में व्यापारी शिवम बागले के घर पर नौकर ने ही लाखों रुपए की चोरी की घटना को अंजाम दिया था। पूरे मामले में पुलिस ने आठ दिन के अंदर ही खुलासा किया।
जो इनके यहाँ कुछ दिनों पहले नौकर आया था उसके बारे में छानबीन की। जब जानकारी ली तो पता चला कि वो राजस्थान का निवासी है, उदयपुर जिले का। तुरंत ही एक टीम रवाना हुई, वहाँ उसके बारे में जानकारी ली, उसको गिरफ्तार किया। उसके द्वारा अपने अन्य सहयोगियों के नाम बताए गए। माल गया था चोरी का, आभूषण गए थे, कैश गए थे, उनकी जब्ती की और तीन आरोपियों को इसमें गिरफ्तार किया गया है। अब आगे उनकी कार्रवाई की जा रही है आगे की।